नमस्कार दोस्तों, मैं महेंद्र शुक्ला और आज पुनः हम लोग 18 जून की दूसरी घटना को याद करने के लिए आए हैं। यहाँ थोड़ा सा आपको बता दें 18 जून को महारानी लक्ष्मीबाई की शहादत हुई थी। पिछले वीडियो में आप देख चुके हैं, महारानी लक्ष्मीबाई के बारे में आप लोगों ने विस्तृत चर्चा की थी कंपटीशन और परीक्षा के नज़रिए से। आज दोस्तों <coughs> इसी दिन 18 जून पंद्रह को हल्दी घाटा घाटी का युद्ध हुआ था। और दोस्तों आपको बता दें, राजस्थान में एक रियासत मेवाड़, राजधानी चित्तौड़, ये इसे राजस्थान का गौरव कहते हैं। पूरे राजस्थान को और आपके राजपूत <coughs> वंशों को मेवाड़ और चित्तौड़ पर क्या है, बड़ा गौरव होता है। इसी गौरवमयी एक युद्ध की क्या कर रहे हैं अपन लोग आज चर्चा करने वाले हैं, और वो युद्ध है आपका हल्दी घाटी का युद्ध। तो सबसे पहले तो ये आपको बता दें कि ये जो हल्दी घाटी का ये युद्ध हुआ था, ये आज ही के दिन यानी कि 18 जून पंद्रह को हुआ था। ये जो युद्ध था <coughs> ये यह नहीं सोचना है हम लोगों को कि ये आपका हिंदू शक्ति और मुस्लिम शक्ति के बीच हुआ था। ये दोस्तों एक राष्ट्रीय सम्राट और राष्ट्रवाद के विरुद्ध युद्ध था और यही इस युद्ध की क्या है महत्ता है। ध्यान सुनिएगा, यह युद्ध राष्ट्रीय सम्राट और राष्ट्रवाद के विरुद्ध आपके क्या है बीच में आपके क्या था ये युद्ध था, राष्ट्रीय सम्राट और राष्ट्रवाद के <coughs> बीच में था। यहाँ आप सब जानते हैं ये इस समय अपने यहाँ भारत में अकबर का शासन था और आप लोगों को ये भी पता है कि जो अकबर का जो शासन स्टार्ट हुआ था पंद्रह सौ छप्पन से 1605 तक दोस्तों अकबर का क्या है शासन था। और अकबर क्या कर रहा था, पूरे भारत को क्या है आपका जीतने में लगा हुआ था और <coughs> राजस्थान की लगभग पूरी विजय हो चुकी थी, लेकिन मेवाड़ के अधीन किए बिना राजस्थान की पूरी विजय क्या थी आपकी संभव भी आपकी क्या है नहीं थी। इसी कारण दोस्तों क्या हुआ, ये अकबर का संघर्ष हुआ, डायरेक्ट तो नहीं हुआ <coughs> उनके सेनापतियों के माध्यम से संघर्ष हुआ। और ये जो युद्ध कहलाता है ये इतिहास में प्रसिद्ध है दोस्तों, हल्दी घाटी का युद्ध जो आपके महाराणा प्रताप और अकबर की सेना के बीच में हुआ। यहाँ आपको थोड़ा सा बता दें, ये जो <coughs> हल्दी घाटी का युद्ध है इसे राजस्थान का थर्मोपल्ली भी कहते हैं। राजस्थान क्या कहते हैं, थर्मोपल्ली भी कहते हैं। तो अब ये <coughs> राजस्थान का ये थर्मोपल्ली कहलाता क्या है, इस पर दोस्तों क्या हो जाए हल्की सी ये चर्चा हो जाए। यह आपको बता दें, एक शासक था जेरेक्सीन, जेरेक्सीन, एक था लियो डिनोस। पहली बात तो ये जो हल्दी घाटी को या हल्दी घाटी के युद्ध को राजस्थान का जो थर्मोपल्ली जो कहा है दोस्तों, ये कर्नल टाड ने कहा है, कर्नल टाड। और आपको बता दें, ध्यान सुनिएगा, <coughs> ये परीक्षा में क्वेश्चन आता है आपका यहाँ, ठीक है, आप हम ये आपका विषय वस्तु को लेकर के ये एक घटना को लेकर आए हैं, लेकिन इस घटना के नज़रिए से आप देखिएगा लास्ट में लगभग आपके 20 क्वेश्चन तो दोस्तों क्या है तैयार हो जाएंगे, गारंटी है आपकी, और आते हैं, आप देखना है, ये परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए, तो ये थर्मोपल्ली क्या है? पहली बात तो हल्दी घाटी के युद्ध जो अकबर की सेना और महाराणा प्रताप के <coughs> बीच हुआ था, आज के दिन यानी कि 18 जून 1576 को हुआ था, 76 को हुआ था। इस हल्दी घाटी के युद्ध को कर्नल टाड ने राजस्थान का थर्मोपल्ली कहा। और आपको थोड़ा सा बता दें, ये जो कर्नल टाड है ना, इन्होंने कर्नल टाड ने आपको बता दें ये राजपूतों का इतिहास लिखा। कर्नल टाड ने क्या लिया लिखा है दोस्तों, राजपूतों का इन्होंने क्या किया, ये इतिहास लिखा है कर्नल टाड ने। चलिए, अब यहाँ ये <coughs> थर्मोपल्ली क्या है? थर्मोपल्ली आपको बता दें ये यूनान का गौरव है। ध्यान सुनिएगा, थर्मोपल्ली एक स्थान है। पहली बात थर्मोपल्ली क्या है, एक स्थान है। यह है यूनान का क्या है दोस्तों, ये गौरव है। और ये आपका <coughs> जो थर्मोपल्ली जो स्थान जो यूनान में है, इस समय आपको बता दें यूनान में एक शासक थे, उसका नाम था लियोडिनास। चलिए ठीक है, ईरान यानी कि फारस का शासक था आपका कौन, जेरेक्सिन। ये दो, दोस्तों क्या था, ये फारस का शासक था और ये आपका एथेंस का था, यानी कि यूनान का था। और इसकी जो दोस्तों राजधानी थी वो थी इस समय स्पार्टा। एथेंस की राजधानी क्या थी दोस्तों, ये स्पार्टा थी। तो ये बात है आपका <coughs> 480 बीसी की, ध्यान सुनिएगा, 480 बीसी में फा, <coughs> फारस के शासक जेरेक्सिन ने, जो डेरियस फर्स्ट के पुत्र थे जेरेक्सिन, हकमनी साम्राज्य के थे, जेरेक्सिन ने क्या किया, 480 बीसी में यूनान पर क्या किया दोस्तों, आक्रमण किया। और इस आक्रमण में क्या है, लियोडिनास क्या हुआ दोस्तों, मारा गया था। बहुत सारे यूनानी पहाड़ों पर चढ़ गए थे और आपका स्पार्टा को क्या है आग लगा दी गई थी, पूरी तरह से क्या है ध्वस्त कर दिया गया था। लेकिन आपको बता दें इन यूनानियों ने, ये आपका जो थर्मोपल्ली का युद्ध हुआ था, यूनानियों ने ईरानियों के छक्के छुड़ा दिए थे। और आपका क्या है ये आपका बहुत ही आपका क्या ये वीरता से युद्ध आपका क्या है दोस्तों ये लड़ा गया था। और इसमें <coughs> भले ही यूनान के कुछ क्षेत्र पर कब्जा हो गया था, लेकिन यूनान की आत्मा पर दोस्तों लियो जेरेक्सिन का कब्जा आपका नहीं हो पाया था। तो ये ध्यान रहे, ये थर्मोपल्ली एक युद्ध हुआ था, यूनान में हुआ था, और ईरान के रा, राजा जेरेक्सिन ने लियोनिडास के ऊपर आक्रमण किया था, स्पार्टा को दोस्तों जला दिया था, और ये युद्ध बड़ी वीरता वीरता के साथ दोस्तों लड़ा गया था। और आपको बता दें वही बात है कि कुछ दोस्तों इतिहास में युद्ध हुए हैं जिस युद्ध में <coughs> जीतने वाला फेमस नहीं हुआ, बल्कि जो हारने वाला आपका क्या है फेमस हुआ है। तो यही बात है आपका किसके लिए दोस्तों, ये हल्दी घाटी के युद्ध के लिए है। एक दोस्तों आपके इतिहासकार हैं विसेंट आर्थर स्मिथ, ये क्या कहते हैं कि हल्दी घाटी के युद्ध में जीतने वाला की अपेक्षा हारने वाला अधिक प्रशंसा के पात्र है। ये आपका क्या है हल्दी घाटी के युद्ध का महत्व बताते हैं कौन, ये आर्थर <coughs> स्मिथ ब्रिटिश लेखक हैं दोस्तों। चलिए तो थोड़ा सा क्या है हल्की सी ये चर्चा हो जाए। तो सबसे पहले आ जाए अपन लोग <coughs> महाराणा प्रताप की चर्चा करें। ये महाराणा प्रताप का हल्का सा अपन दोस्तों क्या करें, हल्के से बायोडाटा देखें। तो ये इनके पिता पिता दोस्तों राणा उदय सिंह थे। उदय सिंह अभी चर्चा करते हैं। इनकी जो माता थी ये जयंता बाई थी, जयंता बाई थी। और दोस्तों ये <coughs> जो उदय सिंह है ना, ये राणा सांगा, राणा सांगा और कर्णावती के पुत्र थे। राणा सांगा वो क्या थे आपके, ये कर्णावती के <coughs> पुत्र थे कौन, उदय सिंह। चलिए यहाँ आपको बताना है, ये जो खनुआ का युद्ध हुआ था पंद्रह सत्ताईस में, जिस युद्ध में बाबर ने मेवाड़ के शासक राणा सांगा को हराया था दोस्तों और भारत में रहने का निश्चय कर लिया था, वही आपके क्या है राणा सांगा, यानी कि <coughs> राणा क्या है आपके संग्राम सिंह है, जिनके शरीर में अस्सी घाव थे। इनके इनके लिए कहा जाए दोस्तों कि इनके एक पैर एक हाथ एक आंख थी, लेकिन बड़ी वीरता से क्या है दोस्तों ये लड़े थे खनवा के युद्ध में, बाबर से उनका युद्ध हुआ था। और इनकी मृत्यु के बाद ही, इस युद्ध के बाद ही दोस्तों बाबर ने भारत में रहना निश्चय किया था, वही राणा सांगा है। तो राणा सांगा के क्या थे आपके पौत्र थे कौन, महाराणा प्रताप। उदय सिंह के पुत्र थे कौन, महाराणा प्रताप। और आपको <coughs> थोड़ा सा बता दें, अकबर की साम्राज्यवादी नीति का शिकार राणा उदय सिंह भी क्या आपके हुई थे, हुए थे। यहाँ आपको बता दें ये बात है पंद्रह सौ सड़सठ की। पंद्रह सौ सड़सठ में अकबर ने क्या किया था, आपका <coughs> मेवाड़ जो रियासत है, राजधानी चित्तौड़ थी, इसको अपने मुगल साम्राज्य के अंतर्गत करने के लिए राजस्थान में आक्रमण किया, राजस्थान को जीत लिया था, लेकिन मेवाड़ और चित्तौड़ को नहीं जीत पाए थे। और उदय सिंह को दोस्तों क्या है आपका ये <coughs> चित्तौड़ को राजधानी को क्या है घेर रखा था और जैसे ही घेर लिया था तो उदय सिंह क्या होते राजधानी छोड़ कर क्या हो गए दोस्तों, इन्होंने एक नवीन नगर बसाया था, वो, वो था आपका ही उदयपुर। तो ये <coughs> उदय सिंह चले गए थे, बाद में उदय सिंह की क्या मृत्यु हो गई थी। और आपको थोड़ा सा बता दें, यहाँ उदय सिंह के जो सेनापति थे चित्तौड़ के घेरे में, वो दो मारे गए थे, उनका नाम था, आपको सब जानते हैं, जयमल और फत्ता। जयमल और फत्ता। और ये उदय सिंह को देश की खातिर क्या है बाहर निकाल दिया गया था कि आप जाइए, आप रहोगे तो सब कुछ चलता रहेगा, बाद में हम जीते हुए क्षेत्र क्या करेंगे वापस कर लेंगे। दोस्तों थोड़ा महाराणा प्रताप के पिता के बारे में थोड़ा सा क्या है बता रहे हैं, समय चूंकि अकबर का है आपका ये। तो इसके बाद उदय उदय सिंह ने अपनी नवीन राजधानी उदयपुर <coughs> क्या है दोस्तों ये बसाई थी। और ये उदयपुर क्या है आपका ये यहाँ है, राजस्थान में ये यहाँ है। उदयपुर शहर भी इन्होंने क्या किया था आपका ये बसाया था, ये राजस्थान में अरावली पर्वत। यहाँ जैसे उदयपुर उदय सिंह क्या हो गए थे दोस्तों चले गए थे, जयमल रात में क्या हो रहा था आपके किले की दीवार की मरम्मत करा रहा था। अकबर ने स्वयं रात में निशाना साधा और जयमल की क्या हो गई थी दोस्तों <coughs> मृत्यु हो गई थी। और बाद में क्या है आपका ये जयमल और फत्ता अकबर की सेना से लड़ते लड़ते दोस्तों मारे गए थे। और आपको बता दें इस युद्ध में आपका अकबर ने लगभग तीन हज़ार से अधिक राजपूतों का कत्ल कराया था। और बाद में फिर क्या कर्नल टाड लिखते हैं कि यह युद्ध अकबर के नाम पर क्या है, एक कलंक है, धब्बा है। और दोस्तों इस <coughs> धब्बे को धोने के लिए क्वेश्चन आता है कि अकबर ने किसकी हाथी पर बैठी हुई मूर्तियों को आगरा के किले के दरवाजे पर लगाया, दरवाजे के सामने लगवाया। तो दोस्तों ये जयमल और फत्ता जो उदय सिंह के दो आप क्या थे, ये देशभक्त सेनापति थे, इनके मारे जाने के बाद अकबर ने क्या किया था, अपने आगरा के किले के दरवाजे पर क्या है हाथी पर बैठे हुई मूर्ति पत्थर की दोस्तों क्या है ये बनवाई थी। क्वेश्चन आपका आ चुका है, ध्यान सुनिएगा। उदयपुर की स्थापना उदय सिंह ने की थी, ये आ चुका है। ये युद्ध पंद्रह सौ सड़सठ में हुआ था, ये दोस्तों क्या है आपका ये आ चुका है। <coughs> जयमल और फत्ता किसके सेनापति थे, उदय सिंह के सेनापति थे। तो इस प्रकार से क्या है बाद में क्या है दोस्तों आपका ये, ये उदय सिंह <coughs> की क्या हो गई थी आपकी ये मृत्यु हो गई थी। तो आइए थोड़ा सा महाराणा प्रताप के बारे में आप लोग चल रहे थे। तो महाराणा प्रताप का दोस्तों जो जन्म है ये पंद्रह सौ चालीस है, हालांकि ये नौ मई है, लेकिन ये नौ मई आपका क्या है नहीं आता दोस्तों, ये कुंभलगढ़ के दुर्ग में हुआ था, राजस्थान में है कुंभलगढ़ गढ़ के दुर्ग में दोस्तों क्या है, किले में इनका जन्म हुआ था। क्वेश्चन आता है कि इनका महाराणा प्रताप का जन्म कब हुआ? कुंभलगढ़ के दुर्ग में हुआ था। उदय सिंह के बाद फिर क्या हो गए, ये आपके क्या है, मेवाड़ चित्तौड़ के क्या है दोस्तों <coughs> ये शासक बने। और आपको बता दें मेवाड़ और चित्तौड़ का जो आपका गौरव है आज के नहीं बहुत पहले का है। ये जो जो मेवाड़ <coughs> जो रियासत है इसका आपको बता दें दोस्तों लगभग छठवीं सातवीं सदी में इसकी क्या है स्थापना हुई थी मेवाड़ की। और ये गुहिल एक सरदार था, गुहिल सरदार ने क्या है स्थापना की थी, इसी के नाम से गुहलोत वंश के आपका यहाँ कहलाया। लेकिन दोस्तों ये जो महाराणा प्रताप थे ये आपको बता दें ये सिसोदिया वंश के थे। किस वंश के थे? सिसोदिया वंश के थे। इस युद्ध से लगभग ढाई सौ साल पहले मेवाड़ में एक शासक हुए थे राणा रतन सिंह, और यहाँ दिल्ली का जो सुल्तान था वो था आपका अलाउद्दीन खिलजी। तो याद करो रतन सिंह भी क्या है अपनी आन बान शान की खातिर क्या हो गए थे, शहीद हुए थे अलाउद्दीन खिलजी के खिलाफ युद्ध में। अलाउद्दीन खिलजी ने भी दोस्तों क्या किया था आपका 1303 ईस्वी में मेवाड़ पर क्या किया था, चित्तौड़ पर आक्रमण किया था। और रानी पद्मिनी ने क्या किया था यहाँ दोस्तों आपका क्या है जौहर भी किया था आपका ये। तो ये है गौरव किसका है आपके चित्तौड़ का। तो ये बात <coughs> बहुत पहले की है। तो ये इसी चित्तौड़ से, इसी मेवाड़ से रानी पद्मिनी, उनके पति रतन सिंह और इसी चित्तौड़ से संबंधित आपका ये राणा सांगा कर्णावती, कर्णावती जानते हो आप लोग, हुमायूं के पास इन्होंने राखी भेजी थी। ये गुजरात का शासक बहादुर शाह मे, मेवाड़ पर चित्तौड़ को घेरे हुए था, तो बाबर के पुत्र हुमायूं से क्या किया दोस्तों, कर्णावती ने सहायता ली थी और लेने की कोशिश की थी, राखी भेज भेज कर कोशिश की थी। ये भी क्वेश्चन आता है कि किस राजपूत रानी ने किस मुगल बादशाह को राखी भेजी थी, तो कर्णावती ने क्या किया था, हुमायूं को क्या है दोस्तों ये राखी क्या है आपका ये भेजी थी। ऐसा भी आपका क्या है क्वेश्चन आ चुका है, ध्यान रखिएगा, ये आता है क्वेश्चन, राखी भेजना क्वेश्चन आपका आता है, ध्यान रखिएगा। बहुत सारे क्वेश्चन जुड़े हुए हमने आपको पहले बता दिए कि ये आज <coughs> 18 जून के दिन जो राजस्थान का थर्मोपल्ली है, ये युद्ध तो पढ़ना एक बहाना है क्योंकि उसको क्या है याद करना है, लेकिन उसके अलावा आपको क्या है बहुत सारे कनेक्शन मिलाएंगे। और हमने आपको बताया था 10-15 क्वेश्चन आपके हो जाएंगे आज आपके इतिहास संबंधित दोस्तों तैयार होंगे जो आपके परीक्षा में आते ही हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ें। अब इसके बाद फिर क्या है <coughs> चलिए ये इनका जन्म हो गया, ठीक है, पिता की उदय सिंह की मृत्यु के बाद क्या हो गया दोस्तों, ये आपके राणा बने। और फिर उसके बाद फिर क्या हो दोस्तों, ये अकबर की साम्राज्यवादी नीति क्या हो गए दोस्तों, ये शिकार हो गए, नहीं हो पाए, शिकार नहीं हो पाए, क्योंकि अकबर ने, क्वेश्चन आता है, संपूर्ण राजस्थान को जीता, किसको छोड़कर, मेवाड़ को छोड़कर के। मेवाड़ ने, चित्तौड़ ने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी दोस्तों, ना ही राणा उदय सिंह ने की थी और ना ही इनके पुत्र राणा प्रताप सिंह ने की थी। जब तक अकबर जिंदा रहा यही उसको क्या है आपका चिंता खाई जा रही थी कि हमने मेवाड़ पर आ, आ, कब्जा नहीं कर पाया, मेवाड़ को अपने साम्राज्य में शामिल नहीं कर पाया। चलिए दोस्तों, अब इसके बाद फिर क्या है, <coughs> उदय सिंह की मृत्यु के बाद महाराणा प्रताप क्या हो गए, ये मेवाड़ के शासक बने, सिसोदिया वंश के थे। अकबर ने आपको बता दें दोस्तों, इन्होंने इनके पास दूत भेजे थे कि आप, अच्छा अकबर चाहता था कि आप क्या करें, आप बिना लड़े ही क्या है हमारे पास आत्मसमर्पण क्या है आपके ये कर दे। तो अकबर के पास दोस्तों आपको बता दें ये टोडरमल, मानसिंह, आसफ खां, ये आदि लोग क्या है आपके आए थे। अकबर ने कुल मिला के अपने <coughs> दवा के व्यक्तियों को दूध बना के क्या है महाराणा प्रताप के पास भेजा था कि क्या करें, ये संधि के माध्यम से क्या है आप हमारी अधीनता को क्या करिए, स्वीकार कर लीजिए आप। महाराणा प्रताप ने क्या किया था, यह बात क्या है अस्वीकार कर दी। और उसके बाद फिर क्या होगा दोस्तों, फिर आपका ये हल्दीघाटी का युद्ध हुआ। तो हल्दीघाटी के युद्ध में आपको बता दें थोड़ा सा, ये दो पक्ष स्वाभाविक है, कोई भी युद्ध होता है तो आपके क्या है दो पक्ष होते हैं। एक पक्ष में आपको कर लेना है ये अकबर, लेकिन अकबर चूंकि था नहीं, इस कारण से अकबर कोष्टक में करेंगे, उसकी सेना थी। और अकबर ने <coughs> किसको भेजा था, अकबर ने जो दोस्त भेजा था वो थे आपके ये आमेर, आमेर के राजा थे, राजा थे वो थे दोस्तों मानसिंह। मानसिंह, ध्यान सुनिएगा, मानसिंह। साथ में दोस्तों आसफ खां था, आसफ खां भी क्या है इसके साथ में था आपका, मेन <coughs> आपके क्या है मानसिंह थे। अकबर की जो राजपूत नीति थी इस, और आपको बता दें ये अकबर की जो साम्राज्य के जो आधार स्तंभ थे ना, वो आधार स्तंभ आपके राजपूत भी थे। और राजपूत नीति के अंतर्गत अकबर ने क्या किया था, बहुत सारे राजपूत राजाओं के अपने पक्ष में किया था, अपना दोस्ती बनाया था, वैवाहिक संबंध भी दोस्तों क्या आपके किए थे। तो ये जानते हो आप लोग, ये, ये आमेर के राजा क्या थे आपके, ये मानसिंह थे। मानसिंह को उन्होंने क्या भेजा था। दूसरे आपके <coughs> आसफ खां थे, ये वही आसफ खां थे दोस्तों, जो, जो आसफ खां क्या हो गए थे आपके यहाँ बाद में रानी दुर्गावती जो गढ़मंडला मध्य प्रदेश में आपका मंडला जिले में गढ़मंडला एक रियासत थी, वहाँ की रानी दुर्गावती थी। रानी दुर्गावती के विरुद्ध क्या किया था दोस्तों, युद्ध किया था। और दुर्गावती क्या है उस युद्ध में शहीद भी हुई थी, वही आसफ खां है ये, ठीक है ना, ध्यान कीजिएगा। और तो मानसिंह और आसफ खां क्या है दोस्तों, अकबर की सेना की तरफ से आ, सेना के दो सेनापति थे। और यहाँ बताया जाता है कि लगभग पाँच हज़ार से अधिक क्या थे दोस्तों इनके पास सैनिक थे। ऐसा बताया जाता है कि पाँच हज़ार से दस हज़ार के बीच सैनिक क्या थे आपके अकबर की सेना में थे। ये जो <coughs> महाराणा प्रताप है, महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप की सेना में दोस्तों आपको बता दें ये चार हज़ार घुड़सवार थे, साथ में आपको बता दें ये चूँकि बचपन में आप क्या है भीलों के साथ खेले बड़े बड़े हुए, तीरंदाजी सीखी, चतुराई सीखी, उनमें वो फुर्तीलापन था, सब कुछ दोस्तों क्या था आपका था। तो यहाँ पर इनका एक <coughs> सहयोग कर रहा था भील का, उस भील का नाम था राणा पूजामल भील। ये भी दोस्तों 400 धनुर्धारियों के साथ में क्या है आपका ये इनके साथ में था आपका ये राणा प्रताप के साथ में था। यहाँ दोस्तों ये कोई हिंदू और मुस्लिम के बीच युद्ध नहीं था, ध्यान रहे। क्वेश्चन ये है अकबर की सेना में कौन एक सरदार था जो अपनी छोटी सी टुकड़ी, सॉरी महाराणा प्रताप की सेना में मुस्लिम सरदार कौन था जो अपनी सैनिक टुकड़ी के साथ में क्या है इनके साथ में था? तो ये आपका एक मुस्लिम सरदार था दोस्तों, एकमात्र था हकीम खां सूरी। हकीम खां सूरी। तो महाराणा प्रताप के क्या है दोस्तों साथ में ये लोग भी थे, ये भी क्या कर रहे थे, ये सहयोग <coughs> कर रहे थे। अच्छा, ये जो युद्ध हुआ <coughs> इस युद्ध का इसलिए महत्व है कि यह युद्ध क्या था आपका, ये आमने सामने की युद्ध था आपका। एक ही दिन में दोस्तों युद्ध लड़ा गया, हालांकि छुटपुट घटनाएं आपकी क्या होती नहीं, और ये इतना भयंकर युद्ध था कि मुगल सेना के पांव उखड़ गए थे। ठीक है, महाराणा प्रताप की सेना क्या है कम थी, छोटी थी, वो आपको बता दें बहुत सारी क्या है सैनिकों की हुई थी, इसमें मृत्यु भी हुई थी दोनों पक्षों से। हालांकि बताते हैं इतिहासकार की मुगल सेना की मृत्यु क्या है आपकी ज़्यादा हुई थी, डेढ़ गुनी ज़्यादा लोग भी क्या हो गए थे यहाँ आपकी मृत्यु हुई थी मुगल सेना में, यहाँ भी आपकी क्या है मृत्यु हुई थी। लेकिन ये आमने सामने का क्या था दोस्तों, ये युद्ध था। एक समय तो <coughs> ऐसा आया था इतना भयंकर। अच्छा आपको बता दें महाराणा प्रताप का घोड़ा भी आपका क्या है इस युद्ध में कम सवार नहीं दिखाया था। घोड़े घोड़े का नाम था चेतक, चेतक इनका घोड़ा था। इतना तेज दौड़ा घोड़ा था कि महाराणा प्रताप की क्या है मन की गति से क्या है दोस्तों वो चलता था आपका ये। यहाँ थोड़ा सा आपको बता दें <coughs> महाराणा प्रताप ने अपने घोड़े को आदेश दिया था कि मानसिंह के सामने जाना है। अब मानसिंह हाथी पर बैठा हुआ दोस्तों लड़ रहा था, तो कैसे मानसिंह के और महाराणा प्रताप जो घोड़े पर बैठे थे कैसे इनका क्या है आपका संघर्ष हो, कैसे इनका सामना हो। तो जो चेतक था, चेता चेतक जो घोड़ा था आपके ये मानसिंह के सामने पहुंचा और घोड़े ने क्या किया, ये उछल करके हाथी के ऊपर, बस सेकंडों में काम होना था, हाथी के ऊपर क्या है सिर के ऊपर क्या है इसने दोनों टांगें रखी, तो महाराणा प्रताप मानसिंह आमने सामने पहुंच गए। महाराणा प्रताप ने भाले से क्या किया दोस्तों, बार किया था, लेकिन मानसिंह बच गया था। अगर वो भाला मानसिंह को लग जाता तो क्या हो गया था, युद्ध का निर्णय ही क्या होता दोस्तों, आपका दूसरा ही होता आपका ये। चलिए, तो ये एक <coughs> युद्ध का एक आपका ये टर्निंग पॉइंट था दोस्तों उस समय। लेकिन ये राजपूत बड़ी वीरता से क्या हो गया दोस्तों, अकबर की सेना से क्या है आपका ये लड़े और लड़े तो आपके क्या हो गया, फिर देखा कि महाराणा प्रताप, चूँकि इनकी सेना मानसिक की सेना बहुत ज़्यादा थी, महाराणा प्रताप के देखा कि जैसे क्या हो गया आपके घिर चुके हैं, तो आपके क्या है एक बता दें एक <coughs> सरदार झाला सिंह थे इनकी सेना में।
सरदार झाला सिंह। झाला सिंह ने दोस्तों ऐसा बताया जाता है कि महाराणा प्रताप के जैसे ही दिखते थे और महाराणा प्रताप के जैसा ही इन्होंने क्या किया, इनका मुकुट पहन लिया। महाराणा प्रताप क्या किया इनने, झाला सिंह ने मुकुट क्या किया दोस्तों, ये पहना और महाराणा प्रताप को क्या है युद्ध क्षेत्र से क्या है धीरे से क्या है बाहर निकाल दिया कुछ घुड़सवारों के साथ में, इसलिए कि <coughs> आप रहोगे तो राष्ट्र रहेगा, देश रहेगा, ये ये कौम रहेगी। इस प्रकार से क्या है महाराणा प्रताप दोस्तों क्या है वहाँ से निकल गए। और जैसे ही आपके निकल गए तो <coughs> यहाँ आपको थोड़ा सा बता दें, ये अच्छा सरदार झाला सिंह की क्या होगी दोस्तों युद्ध में मृत्यु आपकी हो गई थी। अकबर की सेना को इनको भी पता चला कि राणा प्रताप आपके क्या है नहीं है, और मुगल सेना के भी पाँव उखड़ गए थे। मुगल सेना भी क्या होगी दोस्तों शाम तक बुरी तरह से थक चुकी थी और युद्ध भी क्या होगा दोस्तों ये बंद आपका क्या है ये हो गया था। तो यहाँ <coughs> सरदार झाला सिंह ये आपका क्या है इनका बलिदान। और एक आपके सरदार थे भामा सिंह। भामा सिंह एक दोस्तों क्वेश्चन आता है कि जब महाराणा प्रताप, अच्छा आपको बता दें ये जो हल्दी घाटी का जो स्थान है आपका, ये उदयपुर से ये है हल्दी घाटी। हल्दी घाटी जो है ये उदयपुर से आपका क्या है ये लगभग 45 किलोमीटर क्या है आपके दूर है, गोगुंडा के पास है। कहाँ है दोस्तों? ये गोगुंडा के पास। ये अरावली पहाड़ियों के बीच क्या है दोस्तों, ये एक पहाड़ी दर्रा है, घाटी नुमा क्षेत्र है हल्दी घाटी, ठीक है ना। <coughs> उसका नाम क्या है पे हल्दी घाटी। उस क्षेत्र पर, उसमें इस क्षेत्र में क्या हुआ था दोस्तों, ये युद्ध हुआ था आपका। और वैसी घाटी आपकी क्या है थर्मोपल्ली की घाटी, कहाँ आपका सेम यूनान में आपका वो क्या था, वो भी एक पहाड़ी दर्रा टाइप का आपका, आपका था। उसी उसमें वहाँ जेरेक्सीन ईरान के शासक और एथेंस के शासक लियो लियो दिनास के बीच में क्या हुआ दोस्तों, ये <coughs> संघर्ष आपका ये हुआ था। अब यहाँ महाराणा प्रताप वापस आइए, महाराणा प्रताप युद्ध क्षेत्र से <coughs> बाहर निकल गए। झालर सिंह ने उनका मुकुट पहना और राजपूत क्या हो गए आपके क्या अंत तक लड़ते रहे, लेकिन इनका नुकसान, सैनिक नुकसान ज़्यादा हुआ और युद्ध क्या हो गया आपका, ये माना जाता है कि ये महाराणा प्रताप की सेना क्या हो चुकी, तो युद्ध हार चुकी थी। लेकिन ये जीत कर भी हार गए, इसलिए हार गए क्योंकि मेन महाराणा प्रताप ने क्या नहीं किया दोस्तों, अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी। वो युद्ध क्षेत्र से क्या हो गए थे, निकल गए थे, अरावली <coughs> पहाड़ियों में क्या दोस्तों आगे चले गए थे। और लगभग 12 वर्ष तक, ध्यान दीजिएगा, 12 वर्ष तक महाराणा प्रताप क्या हो गए दोस्तों आपके ये भटकते रहे। 12 वर्ष तक राष्ट्रवाद के <coughs> राष्ट्रीय युद्ध क्या किया उन्होंने जारी रखा। और ये जो भामा सिंह है, भामा सिंह ने अपनी पूरी संपत्ति, पूरी आमदनी जो भी था ये सब कुछ कह दिया दोस्तों। ये 12 वर्ष तक ये महाराणा प्रताप की जो सैनिक टुकड़ी थे उनके लिए और महाराणा प्रताप के लिए दोस्तों इन्होंने समर्पित कर ली थी। यहाँ बहुत सारे लेखक बताते हैं जंगलों में भटकते रहे, जामुन खाते रहे, फल फूल खा करके व्यतीत किया। ऐसा कुछ लोग बताते हैं कि जो <coughs> ये घास होती थी उसके बीच की एक दो बार इन्होंने रोटी भी खाई। कुल मिला के इस प्रकार से महाराणा प्रताप परेशान हुए दोस्तों, लेकिन इन्होंने अपनी आत्मा नहीं बेची। इन्होंने क्या किया, अपने देश की प्रसन्नता के प्रसन्नता के साथ में क्या नहीं किया दोस्तों, कोई समझौता आपका नहीं किया। भले ही आपकी ये <coughs> चित्तौड़ के ऊपर अकबर का कब्जा हो गया हो, लेकिन मेवाड़ ने, यहाँ के राणा ने अकबर की अधीनता को स्वीकार नहीं किया था आपका ये। ये महत्व था आपका ये इस हल्दी घाटी के युद्ध का। और इसी हल्दी घाटी के युद्ध को कर्नल टाड ने इसलिए राजस्थान का <coughs> थर्मोपल्ली कहा है, एक महान युद्ध कहा है, जिसमें जीतने वाला, जिसमें हारने वाला जीतने वाले से अधिक प्रसिद्ध हुआ। जैसा कि स्मिथ भी कहते हैं कि इस हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की प्रशंसा अधिक हुई अकबर के मुकाबले, ठीक है ना। तो इस प्रकार से क्या है ये आपका दोस्तों क्या है आपके हल्दी घाटी का युद्ध है। हालांकि अच्छा आपको बता दें, इन्होंने महाराणा प्रताप जब आपके क्या है निर्वासन का जीवन व्यतीत कर रहे थे तो इन्होंने एक, एक राजधानी बनाई थी बाद में, चावाण। चावाना क्या है दोस्तों, ये राजधानी बनाई थी और <coughs> बारह वर्ष तक भटकते रहे। यहाँ आपको बता दें अकबर जो थे आपके, अकबर का इस समय ये आपका आगरा है, आगरा राजधानी थी, ये दिल्ली है यहाँ पर, ये दोस्तों प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद है, ये आपका लाहौर है। तो अकबर भी क्या हो गए थे इस युद्ध के बाद अपने पश्चिम उत्तर क्षेत्र में कश्मीर वगैरह आदि क्षेत्र को यहाँ पे इसमें युद्धों में फंस गए थे। इस कहाँ से क्या हो गया, ये <coughs> आपके महाराणा प्रताप को क्या है आपका ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाए। लेकिन आपको बता दें मुगल सेना तो इन्होंने क्या छोड़ के रखी थी, लेकिन महाराणा प्रताप ने क्या किया दोस्तों, आपका कभी मुगल सेना के फिर हाथ में आपके ये नहीं आए हैं। और छापामार पद्धति द्वारा, ध्यान करें, छापामार पद्धति द्वारा, गुरिल गुरिल्ला पद्धति द्वारा कई बार इन्होंने क्या किया, मुगल टुकड़ियों को क्या किया, आपका पराजित भी आपका क्या है दोस्तों अरावली की पहाड़ियों में इन्होंने किया था। चलिए <clears throat> जब अकबर अपने इस पश्चिमोत्तर क्षेत्र में थे, अकबर ने ऐसा बताया जाता है, आता है कि ये महाराणा प्रताप के कहे से जो छुप करके बात करते थे, इसे बचने के लिए अकबर ने क्या है आगरा से दोस्तों राजधानी कहाँ कर ली थी, ये लाहौर आपकी क्या राजधानी क्या है दोस्तों ये ले गए थे। और जब राजधानी लाहौर ले गए थे, महाराणा प्रताप लगे हुए थे। यहाँ आपको बता दें ये <coughs> महाराणा प्रताप ने लगभग पंद्रह सौ चौरासी में अपना खोया हुआ पूरा क्षेत्र क्या कर लिया दोस्तों, ये वापस ले लिया था। और अकबर उस समय आपके सलीम के विद्रोह आदि में क्या है बगैर फंस गए थे, कुल मिला के क्या है अपनी परिस्थितियों में उलझे रहे। तो महाराणा प्रताप ने क्या है खोया हुआ क्षेत्र दोस्तों क्या किया, बाद में वापस भी क्या है आपका सूद समेत ले लिया था। और इस प्रकार से क्या है पंद्रह सौ संतानवे में महाराणा प्रताप की क्या हुई थी दोस्तों, ये स्वाभाविक मृत्यु हुई थी।
पंद्रह सौ संतानवे में महाराणा प्रताप की क्या हुई थी, आपकी ये मृत्यु हुई थी। तो अब यहाँ सबसे पहली बात तो यह है कि ये <coughs> अपन लोग हल्दी घाटी के कारण आज चूँकि आज के दिन वो युद्ध हुआ था, पढ़ रहे हैं, तो अब यहाँ जाइए मेन क्वेश्चन परीक्षा के नज़रिए से, कंपटीशन के नज़रिए से, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर को हुआ। नॉर्मल क्वेश्चन है, करना पड़ेगा। हल्दी घाटी के युद्ध दूसरा क्वेश्चन है, राजस्थान का थर्मोपल्ली किसे कहते हैं? तो चित्तौड़ कहते हैं या हल्दी घाटी कहते हैं। राजस्थान का गौरव किसे कहते हैं? चित्तौड़ कहते हैं। थर्मोपल्ली क्या है, ये किसने कहा है? कर्नल टाड ने कहा है। राजस्थान में राजपूतों का इतिहास किसने लिखा? कर्नल टाड ने क्या है दोस्तों लिखा। ऐसा भी क्वेश्चन क्या है आपका आता है। ये थर्मोपल्ली कहाँ है? यूनान में है। ये युद्ध आपको हमको क्या है बता चुके हैं। यहाँ दोस्तों ये राणा उदय सिंह का भी आपका आता है, अकबर का संघर्ष आता है। जयमल और फत्ता की बीता की कहानी भी दोस्तों आ, आपकी आती है। किसकी मूर्ति अकबर ने आगरे के किले के सामने लगवाई थी जयमल और फत्ता की, ये भी दोस्तों क्या है आपके आती है। ये <coughs> माता पिता भी कर लेना है आपका परीक्षा में दोस्तों। पीसीएस वगैरह में ये महाराणा प्रताप का जन्म किस किले में हुआ था ये भी आपका आता है। हालांकि स्थान आपका ये <coughs> नहीं आता। इनके घोड़े का नाम भी चेतक, ये भी दोस्तों क्या आपका ये आता है। मृत्यु की डेट भी आपकी आती है। यहाँ सिसोदिया वंश भी दोस्तों क्या आपका ये आता है कि ये किस वंश के थे, तो सिसोदिया वंश के थे। ये कौन सी रानी ने रा, राखी भेजी थी? कर्णावती ने हुमायूं को क्या है राखी भेजी थी दोस्तों। इस प्रकार से क्या है आपका ये राणा सांगा और <coughs> कर्णावती का भी क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों आता है। ये सैनिक नहीं आते, लेकिन थोड़ा सा आपको बताया महाराणा प्रताप और भील आपका एक सेनापति था <coughs> पूजा मल, उसने भी सहायता की थी। एकमात्र मुस्लिम सरदार भी था उनके साथ महाराणा प्रताप के साथ हकी हकीम खां सूरी। तो और यहाँ आपके मान सिंह और आसफ खां थे। बड़ी सेना के होते हुए भी आप क्या हो गए थे, महाराणा प्रताप को हल्दीघाटी के युद्ध में मुगल सेना दोस्तों पराजित नहीं कर पाई और मेवाड़ ने, चित्तौड़ ने, महाराणा प्रताप ने अपनी आत्मा नहीं भेजी, आत्मा नहीं बेची और राष्ट्रवाद का युद्ध क्या दोस्तों ये जारी रखा आपका। और बाद में सफलता भी महाराणा प्रताप को क्या है प्राप्त हुई थी। और अकबर आपको क्या है <coughs> चूँकि राष्ट्रीय सम्राट था लेकिन राष्ट्रवाद के विरुद्ध क्या हो गया था, ये हार गया था अकबर। ये आपका क्या है महत्व है किसके, हल्दी घाटी के युद्ध का। तो दोस्तों ये आपको हल्दी घाटी का युद्ध कैसा लगा हमें बताइएगा। एक कोशिश है आपका, जो भी आपके टॉपिक दिन <coughs> मिलता है उसमें उससे संबंधित घटनाओं की हम क्या है चर्चा करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए ये आज की क्लास हमारी यहीं तक है। अगली क्लास में अपन लोग क्या है दोस्तों फिर से मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए हमें अनुमति दें। नमस्कार, जय हिंद।